अब दोस्तों आज हम लेट बिजयान के कटिंग करेंगे शूट के तो पहले हम इसमें सोल्डर नापेंगे तो हमने इसमें छैंच रखा सोल्डर और छैंच पर हम इसके आर्म होल कर निसान लगाएंगे और इसका इस तरह से बॉक्स बना देंगे बॉक्स बनाने के बाद इस राउंड से देते हैं गोल कर देंगे क्योंकि हम फ्रंट की कटिंग कर रहे हैं तो यहां से आधा इंच एक्स्ट्रा लिया जाएगा और इसका भी हम मिस्तर से बोक्स मना देंगे इसे भी राउंड शेट देते हुए इस तरह से गोल कर देंगे अब हम इसमें चेस्ट पर चलते हैं तो चेस्ट हमारा 24 है तो जो था इस सामने 6 इंच लिया है यहां कमर से लेंगे साढ़े पांच और हीब लेंगे 7 इंच अब इन तीनों पर्ण को मिस्तर से मिला देंगे यह हो गया और यहां से मोरजन का भी ले लेंगे इस तो अब मारजन का हो गया और इसी पर हमें कटिंग करनी है तो हम नेक दिजान की कटिंग करने तो पहले हम इसमें सोलर को डाउन करेंगे आधा इंच दान करने के बाद हम गले की लैंथ मैंने इसमें साथ छे रखिये तो चार इंच पर हम निसान लगाएंगे और इसका इस तरह से बॉक्स बनाएंगे पहले एसे बोक्स बनाने के बाद सरांसे देते वे अव कमीए यसे इसल से इसले मांगे k हुशा जेले के आए बिसमें डिजाइन देंगे, इस तरह से, और ऐसे लाएंगे, फिर हम ऐसे कर देंगे, तो हमारा बहुती सुन्दर नियान डिजाइन बनका त्यार हो जाएगा, और इसी पर हमें कटिंग कर देनी है, तो इसी पर हम इस पर कटिंग कर देंगे, पहले हम इसमें आर्मोर कटिंग कर देंगे, तो हमने जो आधा इंचरक्षा लिया था, हम डालेक्ट उसी पर कटिंग कर देंगे, तो कि हम फ्रंट के कटिंग कर रहे है, तो यहां से हम साइड से कटिंग कर देंगे, बहुआ है तो इस तहरु से लिए न करके एया होता है जैसे शेव कटा आप आप अंतर पट्टी कातनी है और इसे लिए तरह कर देंगे तो हमारा जैसे खरज़ आपतते हैं हुआ हुआ है हुआ है हुआ है तो यह हमारा डिजाइन बन के तरह त्यार हो गए अब फिर इसके बाद हम यहां पर बादने वाले डोरी लगाएंगे लटकन लगाएंगे तो यह इस तरह से हमारा बन के त्यार हो जाएगा और यहां पर जोइंड कर देंगे यहां से अदोन तरफ इस तरह से बांद देंगे तो हमारा यह बहुत ही सुन्दर बन के त्यार हो जाएगा इस तरह ऐसे रहेगा ऐसे बन के त्यार हो जाएगा इस तरह से बांद दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज लाइक, शेर एंड सस्क्राइब करें